हेलो फ्रेंड्स, आज मैं lal kaddu ki sabji की recipe लेके आई हूँ। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बहुत ही ये टेस्टी बनती है। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। तो कद्दू को मैं हाफ के जी ली हूँ और कद्दू को मैं अच्छे से छील के कट कर ली हूँ। इसको मैं बीज के साथ बना रही हूँ क्योंकि बीज में फाइबर, मैग्नीशियम बहुत सारे इसमें तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के रोधक प्रतिरोधक क्षमता को बरकरार रखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई में मैं घी और तेल दोनों ली हूँ। गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें सौंफ, जीरा और लाल मिर्च डाल दी हूँ। इसको तड़क जाने के बाद मैं इसमें कद्दू को डाल दूँगी। आप इसमें गरम मसाले भी डाल सकते हैं, खड़े गरम मसाले और तेज़पत्ता भी डाल सकते हैं, पर मैं एकदम सिंपल तरीके से बना रही हूँ। तो इसको मैं इस तरह से डालने के बाद चला लेती हूँ। चला के थोड़ा देर के लिए मैं ढक के इसे छोड़ दूँगी। इसमें मैं थोड़ा सा जो घर में सूखी अचार रहती है, जो आम के सूखे वाले अचार जो होते हैं, मैं उसको डाल दी हूँ क्योंकि मैं खट्टी मीठी आज बना रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें गुड़ डाली हूँ और उसके बाद नमक स्वाद के अनुसार डाल दी हूँ। ढक के पकाने के बाद देखिए थोड़ा सा ये गल चुका है। तो मैं इसमें थोड़ा सा और मैं इस इसे पकाऊंगी। तो फिर मैं इसे ढक दूंगी और ढक के मैं इसी तरह से पकाते जाऊंगी इसको। और इस तरह से छलनी से आप लगातार इसको चलाते रहिएगा। देखिए ये एकदम अच्छी तरह से गल चुकी है और ये कितना कम हो गया है। तो मैं इसे कम से कम दस मिनट तक भूनूंगी मीडियम फ्लेम पे और भूनते हुए मैं पकाऊंगी। ये देखिए मेरा सब्जी बनके तैयार हो गया है और ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप पराठे पूरी के साथ खाइए, आपको बहुत मज़ा आएगी खाने में। आप एक बार इस तरह से बीज सहित बनाइएगा, देखिएगा आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक लाइक they दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि मैं अगली रेसिपी क्या चीज़ का लेके आई हूँ। और एक लाइक दिए बिना प्लीज़ मत जाइएगा, तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।